हाई दोस्तों गुड मोर्निंग कैसे है और सर्दी बहुत जोर की पड़ रही है बच के रहना मेरी मम्मे को दोस्तों बुखार हो किया है और सारे सारा सुरीर द्रदगर रहे है रात को जदना तकलीफ हो रही थी सोनी पाई रात को डोक्टर के पास लेख के जाओंगा तोड़ी तेर में अभी ये वह खाना खिला के मतलब डोलो जो दबाई आती है वो दे देते हैं फिर उसके बाद में देखते हैं वारे ले वासे तो ये सभी के आ रहे है दो चार दिन पहले बाप भी को आता उससे पहले अरून को आता तो शायद वारे ले एक दिन दो दिन सभी के आ रहे हैं बहुत को है क्यां कई वह दोलो चले का तो इस ब्लूब ऑना भार दोपली में पहले हैं अब हुआnt छादी मुझाद खुड़ाogn आज मैंने नाना केंसल कर दियां अ Maisूआ नाना चैंशल अज मैंने कर दिया नाना कैंशल लेंद ना अरे लाइट वन्द गरो रातन कितनी देन नी दाएधी कर दो पजे आप खुड़े हैं दो पजे पर ना आई नेन अपर थोड़ी अपर बंद करके आराम करो यह लाइट में बंद करतो हुआ ट्विएगे सोच्चों और ना गणा खाल दो विवाद बंद कर दो ने थोड़ी देर में चाय बनाओं जब कर दो है बना लो ममें चाय पाणे भी गरम कर दो ना ठीक हुआ क吸ा हूं तो इसव मेरु ममी जो है मेरे से बात चीद करतो है इक य Щर मेरा करते पान अधी मेरा भी बोलने का मन नहीं था क्योंकि मैं चाहता था कि मम्मी थोड़ा बहुत आराम करें ताकि यह जल्दी से ठीक हो जाए मगर मेर मम्मी जो है भू ठंड में मतलब काम करती रहती है पानी जो है ठंडे पानी से बड़त्जन वगेर चाहप करना तो इस जो जिसे भीमार हो यह है मम्मी पानी में नमक गेर के लाओं कई वाइट आलो ठीक है और हमें से कोई भी बड़तन साफ करने के लिए बोले तो मम्मी एना मना कर देती है क्योंकि मम्मी को एना दूसरों को काम इतना पसंद नहीं आतना तो इस वज़े से किसी को करना भी नहीं देती और खुद कर लेती है ज्यादा तो विमार हो जाती है तो इस वज़े से मैं काफी काम तो है जो खुदी कर लेतना हूं मम्मी को बोलता भी नहीं क्योंकि मम्मी जो है बिमार हो जाती जल्दी जल्देगर में केरो हैं मामी को कर शुदा है थी जल्देगर लगार जल्दो मत्मा होई ते ले थां नहीं है कुछिना जाना है लुकाँ जेए बजला ही से जाएज है, नहीं से रोप्टी जपी करें चाहिए अदूप निकली जाए ने? दूप निकली है जाद दाना निकली तो ना भी आचाहिए लेक्या हो मैं तम पिल्लो पाने पहला गरम से दिर दिर पी होंगे मेरोई काम मली आतो चाहिए नहीं पानी कोई बात ना? मैं लाएंगा विंगा, दो लाएंगा जैसा कि अभी आपने सुना कि मेरी मम्मी ने मेरे को बोला कि तू अपने चाहिए क्यों नहीं लेक्या आया और मेरा जो पहले का बरतन रखा हुआ उसे में पानी डाल देता दूसरा बरतन क्यों किया है मेरे मम्मी को अना एक परकार के कोई चिंता से लगी रहती है कि ये बरतन मतलब कम साफ हो और मतलब मेरी चिंता मतलब की तुने चाहिए क्यों नहीं पी देता हूं दाल जावल बना लेंगे रात को क्यों क्यों कि इसमें दाल से ना इसमें दलिया है क्यों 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 दोस्तों ये दाल देखके मेरे को किसी की याद आ गई तो मैं आपको बता देता हूं कि मेरी एक मोसी है जो बहुत दूर रहती हमसे और वो जो है सबजी, खाना वगरा जो कुछ में बनाती है वो काफी अच्छा बनाती है और मैं उधर मतलब 2-5 साल रहा भी हूँ तो मेरे को याद है तो उनका खाना जो है वो मेरे को मेरी मम्मी से भी अच्छा लगता है और वो मम्मी की छोटी बैन है तो मैं बता देता हूँ क्योंकि मेरे को सच में अच्छा लगता है तो छुपाने वाली कोई बात है नहीं कभी मिलेंगे तो फिर दुबारा से मतलब उनके हाथ की जो ये दाल है ये खाऊंगा और कोई भी सब्जी बना दो चाहे वो तो उस सब्जी के अंदर है ना टेस्ट अलग ही आता है जो वो बनाती है उसके लावा जो चट्नी वो बनाती है चट्नी एक नंबर की बेकार बनाती है चट्नी मेरे को नहीं पसंद आती है अजी भी चट्नी बनाती है जो किसी ने इनके बच्चे भी डोक्टर है इनकी जो वाइफ है वो भी डोक्टर है और इनकी जो बववे हैं बच्चों की वो भी डोक्टर है तो काफी डोक्टर है तो दोस्तों मेरी मम्मी को काफी समझाया मगर मेरी मम्मी मानने नहीं और फिर से अथियार उठा लिए और ये इतियास तो चरदी शीक लिओंगी ना इठीक ने शाद साथ राथ भी चला लिओंगी और अगी ठीक रोटी बहुत अच्छी लागी मेरी माँ चुलाप बढ़ती ना हम सारा बान बाई चार उतर बेड जयता सब्जी मेरी माँ बढ़ती सनिवार रहत वार नजय जिस दिन मेरो बपु बढ़ने तो मापुजे दिन आउं तो गुर्गाव शीओ दिन सब्जी बढ़ती अम दूध रोटी तीन उटेम दूध और रोटी गी रोटी ऐसे खाली आगरता बर बर मग्गा दूध जब कहन बेवा बिना इतो बात को इव तो बिना सब्जी काम इना चले जब खाली तो बढ़ा बरा आप रिया था जमननों दूसर हो तो इव टायम कीत यह कांख मा रोटी मारकेर खेत मा जाता ना 2-3 जनी जाता ना अलग लग रोटी रोटी एक बर तुमेर तेरी बुगा तेरी बुगा मैंने भी उसारो करयो रोटी लूए है जनी के अम नेदो बेड ने एक कपड़ा में पेट गें और तिर बुआ सोची में सुने को नहीं कि बाद तिर बुआ दो रोटी गाली दो रोटी मारी फिर प्याज भाई दाब लिकांगों तर घरगाव में कुऊ से ना कुऊ आग नाकी हर्मननुके कपड़ दे जो मंदासी के लिए लेगा था सिर्चु लोग लोगाई सुने उठे काम रोटी सी पढ़ जेंगी ते बुआपकाय तक खोशीलियो मेरका नाशीष्टर पड़के रोटी निकलगी पड़के प्याज किता गुड़ती फिर बौत मदा की बात थिवे इप टाइम ही गए और टाइम के गए गए वो टाइम तो करे आव और लूबाप मिलेंगे ना भएड़ाय मिलेंगे मिलेंगे तो वह डूसरी रूप में जैसे आप ने थे पहले पीए than फेटीन आँ भिष्टा है आर समय के साथ हर इंसान मदलता बदलता जा रह Warren तोस्तों हमारा खाना पिर्ना ओ गया है और बुखार मम्मे को वहा था और यह मूत के मेरे मूँ पे चला गए दकूं और यह जो रोटी है इसको मतलब राजस्थानी लोग बनाते हैं इसको बोलते हैं पर यह बनाते हैं यह से आग में शेखते हैं उन कांट्रीज में इसी तरीके से रूटिया मनती हैं मगर वो गरम रेत ने अंदर सेखता है बीना तब वेगे सेख की जाती है यह सही और इसकी सबसे खास्यति होती है कि जो इसका पकी हुई जो है ना करार आपन खुश्बू बज्जवर्दस होती है खाकरे में इसके साथ में चट्नी होती है अरे इसको यह मत सोचना इस प्रमिट्टी लगे गी राख लगे पुछ नहीं लगे रसा पर दोस्तों आपको मेरा लुक कैसा लगा मेरे को कमेंट करके जरूर बताना और अच्छा लगाओ तो के ममें लाइक करना और सब्सक्राइब करना और कमेंट भी करना अगर आपको यह रोटिया खाने हो तो मेरे पास आजाना बहुत प्यार से बनाऊंगी ऐसे शेख शेख के पेला एक बर बोलो सब सब्सक्राइब करना प्याल के बुलाता है ऐसे बूल ले थी सब्सक्राइब करना ना आदी वाद तो मन कदे कदे मेरा सी उक्टूक निवरे ठीक है तोस्तों गुड़नाइट टेक केर मिलता है कल एक नहीं वोग के साथ बाए बाए